Hi guys welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस आज मैं आपके साथ jashan की वीडियो शेयर कर रही हूँ, hair wash की वीडियो शेयर कर रही हूँ। Jashan ने इतनी ज़्यादा holi खेली है, उसके बालों का इतना ज़्यादा बुरा हाल हो चुका है कि मुझे उससे अच्छी तरह से hair wash करवाना है। तो आज मैं hair wash की प्रॉपर वीडियो शेयर कर रही हूँ कि holi खेलने के बाद मैं उसे hair wash किस तरह से करवाती हूँ। होप गाइस आपको वीडियो अच्छी लगे, क्योंकि jashan की वीडियो जो हेयर से रिलेटेड हो वो तो वैसे भी आप सब काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं। तो होप आपको ये वीडियो भी अच्छी लगे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे और चैनल को कर दे सब्सक्राइब। तो चलिए गाइस बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Let's get started. तो गाइज़ जैसे कि आप सबको पता है कि holi फेस्टिवल है, तो jashan को तो holi इतनी ज़्यादा अच्छी लगती है। Jashan ने holi को इतना ज़्यादा एंजॉय किया है। मैंने उसका holi व्लॉग भी अपने चैनल पर अपलोड किया है, शेयर किया है, तो आप उसका वो वाला व्लॉग भी ज़रूर देखिए कि jashan ने holi फेस्टिवल को कितना ज़्यादा एंजॉय किया है। बट ऐसे में उसके बालों की पूरी तरह से बैंड बज गई, इतने ज़्यादा उसके बाल रफ़ हो गए, क्योंकि ना jashan बहुत ज़्यादा जो ये कलर्स हैं, बैलून, इसके अलावा और भी काफ़ी ज़्यादा चीज़ें jashan लेके आया था जो उसके बालों पर सारी लगी हैं, जिस वजह से उसके बाल इतने ज़्यादा रफ़ हो गए हैं। और कम से कम तीन से चार घंटों के लिए उसने holi खेली है। तो इसके बाद मुझे उसे hair wash करवाना था अच्छी तरह से। इतना पक्का कलर था पिंक, आप उसकी नेक देख सकते हैं कि बिल्कुल पिंक हो गई है, फेस उसका बिल्कुल ग्रीन हो गया था, पता नहीं इतने पक्के पक्के रंग उसने लगाए थे। तो आप उसका व्लॉग ज़रूर देखिए, मैंने शूट किया, अपलोड किया है। इस वीडियो से पहले वो वाला व्लॉग आ जाएगा, तो आप प्लीज़ वो वाला व्लॉग उसका ज़रूर देखें। तो शैम्पू के लिए मैं आयुष शैम्पू का यूज़ कर रही हूँ और पानी मैंने ठंडे पानी से ही उसे hair wash करवा रही हूँ, पानी गर्म नहीं किया, क्योंकि अब मौसम काफ़ी ज़्यादा चेंज हो चुका है, गर्मी काफ़ी ज़्यादा हो चुकी है, तो मैं उसे नॉर्मल पानी से ही hair wash करवा रही हूँ। दो बार मुझे शैम्पू करना पड़ा है। jashan को भी मैंने कुछ दिन पहले ही hair wash करवाया है, तो holi की वजह से मुझे उसे दोबारा hair wash करवाना पड़ रहा है, क्योंकि सारा कलर उसके बालों में था। Hair wash करवाने के बाद जब मैंने उसके बालों पर ऑयलिंग की ना, तब भी उसके बाल इतने ज़्यादा मुझे रफ़ फील हो रहे थे। मैंने अच्छी तरह उसके उसके बालों पर ऑयलिंग की ताकि जो रफनेस है ना वो सारी ख़त्म हो जाए। तो देखिए जब मैंने पहली बार उसके शैम्पू किया तो सिर्फ कलर ही निकल रहा है, अभी भी पिंक कलर बहुत ज़्यादा निकल रहा है। तो इसके बाद मुझे फिर से उसके बालों पर शैम्पू करना है। उसके बालों की लेंथ इतनी ज़्यादा लंबी है कि शैम्पू भी बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। मैंने बहुत उसे आ, समझाया था कि बिल्कुल भी आ, कलर जो भी है वो अपने बालों पर मत डाले, क्योंकि उसके बाल इतने ज़्यादा लंबे हैं।
पर मैंने जितना उसे मना किया उतना ज़्यादा उसने अपने बालों पर कलर डाला है। बिल्कुल भी अपने बालों की उसने केयर नहीं की है, क्योंकि अभी काफ़ी ज़्यादा छोटा है, उसे इन बातों की समझ नहीं है। बट मैंने उसे अच्छी तरह से hair wash करवाया, बालों पर ऑयलिंग मैंने अच्छी तरह से की, काफ़ी ज़्यादा ऑयल मैंने उसके बालों पर लगाया है, जिससे कि उसके बालों को कोई भी नुकसान ना हो। सारे हर्बल कलर ही वैसे तो हमने jashan को ला कर दिए थे, बट जो बाहर से उसने कलर वगैरह लगवाए हैं उससे उसके बालों को कोई भी नुकसान ना हो, इसलिए मैंने उसके बालों पर अच्छी तरह से ऑयलिंग की है। तो अब दोबारा से मैंने उसके बालों पर शैम्पू किया है, ताकि जो कलर है ना वो अच्छी तरह से सारा उसके बालों में से निकल जाए। jashan के बालों की लेंथ इतनी ज़्यादा दिन बर दिन इंक्रीज़ हो रही है कि उसके बाल बहुत ज़्यादा लंबे हो रहे हैं। उसके एज के अकॉर्डिंग उसके बाल बहुत ज़्यादा लंबे हैं। जो भी वो डाइट खाता है ना, जो भी वो खाता पीता है, मुझे तो ऐसे लगता है कि वो सारी डाइट उसके बालों में ही जाती है, उसके बालों को ही लगती है, क्योंकि jashan बहुत ज़्यादा वीक भी हो गया है। बट बाल उसके बिल्कुल भी हेयर फॉल नहीं उससे होता है, काफ़ी ज़्यादा हेल्दी उसके बाल हैं। तो देखिए अब कितनी अच्छी झाग हुई है, शैम्पू कितना अच्छा लेदर कर रहा है। मुझे ये वाला शैम्पू पर्सनली काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है और मुझे यूज़ करते हुए भी काफ़ी ज़्यादा टाइम हो गया है। तो अब मैंने उसके बालों में पानी डाला है, सारा शैम्पू बालों में से अच्छी तरह से निकल जाए। इसके बाद मैंने कोई कंडीशनर का यूज़ नहीं किया है। तो जब आप भी holi खेल रहे हैं तो उसके बाद उसी टाइम hair wash ज़रूर कीजिए। कलर को ज़्यादा देर के लिए अपने बालों में लगा रहने मत दीजिए, क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा केमिकल्स होते हैं, तो ज़्यादा देर के लिए इसे बालों में मतलब जब आप holi खेलते हैं ना, खेलने से पहले अपने बालों पर अच्छी तरह से ऑयलिंग कर लीजिए। ऑयली बालों में कलर बिल्कुल भी नहीं आ, मतलब इफ़ेक्ट नहीं करता है। तो देखिए अच्छी तरह से बालों पर मैंने पानी डाला है, सारा शैम्पू मुझे बालों में से निकाल लेना है। इसके बाद मैंने किसी भी कंडीशनर का यूज़ नहीं किया है। jashan के फेस पर तो इतना ज़्यादा कलर पक्का वाला कलर लगा था कि उसके फेस वॉश करवाने के बाद मैंने उसके फेस पर वैसलीन भी लगाई है, बट अभी भी उसके फेस में से कलर नहीं गया है। तो देखिए hair wash करवाने के बाद लास्ट में मैं इसको इस तरह से बन बना रही हूँ। इसके बाद मुझे टावल ड्राइंग करनी है। नेचुरली उसके बालों को मैं एयर ड्राई होने दूंगी और फिर मुझे उसके ऑयलिंग करनी है। उसके बाद jashan जूड़ा करेगा। तो गाइज़ jashan का व्लॉग ज़रूर देखिए, मेरे चैनल पर अपलोडेड है। होप गाइज़ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे और चैनल को कर दे सब्सक्राइब। तो चलिए गाइज़ मिलूंगी आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye.